मीठू और उसकी पत्नी मीठी दो चूहे थे। वे एक बहुत बड़े घर के एक कोने में बने बिल में रहते थे। एक रात मीठू रसोई की ओर खाना लाने को गया। वहां उसने एक सुंदर सा गुड़िया का घर देखा। उसने अपनी पत्नी को आवाज दी। तब दोनों उस घर के अंदर गए। वहां छोटी कुर्सियां, छोटी मेजें, छोटा पलंग और खाने की चीजों से भरी हुई एक छोटी मेज थी। उन्हें उस छोटे घर में मजा आ रहा था। मीठी ने खुश होकर कहा, यहाँ हमारे ही नाप का सामान रखा हुआ है। चलो पहले कुछ खा लेते हैं। उन्होंने खाना शुरू किया, परंतु उनसे कुछ भी खाया न गया। वह सारा खाना नकली था। दोनों बहुत उदास हुए। तभी मीठू छोटी कुर्सी को उठाकर बोला, कम से कम हम इन्हें तो ले जा सकते हैं। ये बिल्कुल हमारे नाप के हैं। तभी अचानक किसी की आवाजें सुनकर वे दोनों भागकर वापस अपने बिल में चले गए।